तो हेलो गाइज़, कैसे हैं आप लोग? हम आ चुके हैं Pokemonemerald के एक और नए एपिसोड में। और जैसे कि आप लोगों ने देखा कि पिछले एपिसोड में हम लोगों को मिल गया था हमारा पहला स्टार्टर पोकेमॉन जो है मडकिप। और गाइज़ मैंने बहुत सारे पोकेमॉन्स भी पकड़े थे जो है लोटैट, रैट्स और विंगल शायद से। और गाइज़ मैंने यहाँ पे ऑफलाइन में एक टेलो भी पकड़ा है क्योंकि मुझे लगा कि टेलो की बहुत ज़्यादा हम लोगों को ज़रूरत होने वाली है। और यहाँ पे यहाँ पे वाइल्ड पोकेमॉन आ गए। और गाइज़ मैंने अपने पोकेमॉन्स को ट्रेनिंग भी दे दिया है क्योंकि जब मैं ट्रेनिंग ही नहीं करूँगा तो मैं बैटल हार सकता हूँ, इसीलिए मैंने ट्रेनिंग कर ली। ज़्यादा ट्रेनिंग तो नहीं की, लेकिन मैंने हर एक पोकेमॉन का लेवल दस बना दिया है और मडकिप का लेवल थर्टीन। और गाइज़ यहाँ पे मैंने रैट्स को सिखा दिया है कन्फ्यूजन, मैंने तो नहीं सिखाया, लेकिन जब मैं लेवल अप कर रहा था शायद से लेवल एट या फिर नाइन में उसने कन्फ्यूजन सीख लिया। और गाइज़ मैं यहाँ पे अच्छे पोकेमॉन ढूंढ रहा हूँ, लेकिन मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे कुछ अच्छे पोकेमॉन्स होंगे। और गाइज़ मुझे लगता है वो गाइज़ यहाँ पे हम लोगों का हो चुका है बैटल। और आप लोग देख सकते हैं कि इस ट्रेनर के पास सारे बग टाइप पोकेमॉन है और मेरे पास फ्लाइंग टाइप पोकेमॉन है जो उनके खिलाफ सुपर इफेक्टिव। और आप देख सकते हैं कि लेवल सिर्फ तीन ही है, फिर भी हम लोगों को बहुत सारे एक्सपीरियंस मिल रहे हैं। और वहाँ पे एक आइटम था, क्या है, पैरालाइज है। तो गाइज मैं यहाँ पे अच्छी पोकेमॉन ढूंढता हूँ और आप लोगों से वहीं पे मिलता हूँ। और मुझे यहाँ पे श्रूमिस मिल गया है गाइज, और मैं इसको फेंट नहीं करना चाहता। श्रूमिस एक अच्छा पोकेमॉन है, वो इवॉल्व हो जाता है ब्रिलूम में, जो हम लोगों को बहुत ज़्यादा काम आएगा, क्योंकि ब्रिलूम एक ग्रास और फाइटिंग टाइप पोकेमॉन होगा जो हम लोगों को बहुत ज़्यादा काम आएगा, क्योंकि हमारे पास एक भी फाइटिंग और ग्रास टाइप पोकेमॉन नहीं है। और नाइस गाइस हम लोगों ने पकड़ लिया है श्रूमिस को जो है लेवल सिक्स का। और गाइज यहाँ पे मैं निकनेम तो नहीं देने वाला। और यहाँ पे ट्रांसफ़र डायरेक्ट पीसी में हो गया, क्योंकि यहाँ पे मैंने एक और पोकेमॉन को पकड़ा था। और गाइज यहाँ पे मैं आप लोग देख सकते हैं कि मेरे पास यहाँ पे आ चुका है श्रूमिस, क्योंकि मैं अभी अभी श्रूमिस को एक्सचेंज करने गया था। और मैंने यहाँ पे एक पोकेमॉन को पकड़ा था जो है स्लेकिंग का pre evolution. Hello you seen any Pokemon called Shroomish around here? हाँ अभी अभी यहाँ पे मैंने पकड़ा है। और यहाँ पे ओ गाइस मुझे लगता है कि वो टीम एक्वा का है ना, हाँ ये टीम एक्वा का लगता है कि मेंबर है। और हमारा लगता है कि यहाँ पे इसके साथ बैटल होने वाला है। और हाँ हम लोग बैटल करने के लिए तैयार हैं। और गाइस यहाँ पे शुरू हो चुका है हमारा टीम एक्वा के मेंबर के साथ बैटल। और पुचियाना, मुझे नहीं लगता कि पुचियाना, ओ गाइस मैंने श्रूमिस को आगे रख लिया था क्योंकि उसे भी ज़्यादा एक्सपीरियंस मिले। और गाइस मैंने पकड़ा था स्लेकिंग के प्री इवोल्यूशंस, मुझे उसका नाम तो नहीं पता, लेकिन मैंने आप लोगों को वो दिखाया नहीं क्योंकि मुझे नहीं लगा कि वो कुछ ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा। आप लोगों को यहीं ग्रास में ढूंढना है, जहाँ पे मुझे श्रूमिश मिला था वहीं पे आप लोगों को भी मिल जाएगा। और टैकल हम लोगों को नहीं लगता कि कुछ ओ गाइस अटैक हो चुका है मिस, लेकिन कोई बात नहीं, हम लोग फिर से अटैक करेंगे। हो हाँ गाइस अभी हो चुका है पुचियाना फ्रेंड जो है लेवल नाइन का, और श्रूमिश को भी मिल चुका है बहुत सारे एक्सपीरियंस। और हाँ मुझे पता था कि ये टीम एक्वा का ही है। और गाइस यहाँ पे क्या कह रहा है मुझे नहीं पढ़ना है, अभी ये भागने वाला है मुझे लगता है, क्योंकि हमने इसे बहुत बुरी तरीके से हरा दिया। और हम लोगों को कुछ दे ओ गाइस हम लोगों को मिल चुका है ग्रेट बॉल, एक काम का तो है लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये ज़्यादा काम का होगा। ग्रेड बॉल मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है, मुझे अल्ट्रा बॉल्स मास्टर बॉल्स पसंद है, क्योंकि उनसे आप लोग बहुत आसानी से होगा यहाँ पे बैटल होगा, आसानी से पकड़ सकते हो। और निंकाड़ा और निंकाड़ा वो गाइस हम लोगों पर लीच लाइफ सुपर इफेक्टिव है क्या, मुझे नहीं लगता, लेकिन पता नहीं कि कैसे हम लोगों को ज़्यादा डैमेज हो चुका है। और एल्स से हम लोग कंफ्यूजन करते रहेंगे और जब तक फेंट नहीं होगा कंफ्यूजन ही करेंगे, क्योंकि मेरे पास कोई और अटैक नहीं है। और ईथर मिल चुका है हम लोगों को, हम लोग यहाँ पे पोकेमोन कुछ भी नहीं करेंगे। और गाइस हम लोग नए सिटी में आ चुके हैं, जिस सिटी का नाम मुझे नहीं पता है। और यहाँ पे हम लोगों ने बेरीज उठा लिए। और गाइस यहाँ पे बैटल होगा जिग जगुन, मुझे नहीं लगता कि जिग जगुन काम कुछ काम का होगा। और यहाँ पे आप लोग मेरे श्रूमिश का हेल्थ देख सकते हैं, अब तो फेंट होगा, ओके फेंट हो चुका है और हम लोगों ने हरा दिया है। और लगता है कि यहाँ पे बैटल होगा, हाँ बैटल हो चुका है। सी डॉट और लोटैट, मुझे नहीं लगता कि सी डॉट और लोटैट हम लोगों को हरा पाएंगे, क्योंकि आप लोग सी डॉट और लोटैट के लेवल देख सकते हैं कि लेवल सिर्फ छः और हमारे रैल्स के पास है लेवल टेन और श्रूमिश लेवल एट का है। और सिर्फ एक ही पोकेमोन ओके ख़त्म हो गए हैं। ये भी मुझे नहीं लगता कि हम लोगों को हरा पाते। और यहाँ पे फिर से बेरीज है, मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे कुछ बेरीज की हम लोगों को कमी होने वाली है। और यहाँ पे हम लोगों को कुछ ओ गाइस हम लोगों को क्रिस्टो बेरी मिल चुका है, इससे बात करते हैं। ओ गाइस ये तो बैटल कर रहे हैं। ओ गाइस इसके पास मैजिक है, मुझे नहीं लगता कि मैजिक हम लोगों को हरा पाएगा, क्योंकि उसके पास सिर्फ एक ही मूव है जो है स्लैश अटैक, और स्लैश अटैक कोई काम का अटैक नहीं है।
और आखिरी मैजिक है लेवल सेवन का, जो भी ख़त्म हो चुका है। और श्रूमिस का लेवल हो चुका है नाइन, वो भी बहुत जल्दी। इसीलिए यहाँ पे ट्रेनिंग करना कुछ ज़्यादा ही आसान तो नहीं, लेकिन हाँ ठीक ठाक आसान ही है, क्योंकि मैंने यहाँ पे दो तीन बैटल में ही अपने श्रूमिस का लेवल अप कर दिया है। और यहाँ पे जिम है। और गाइस अभी यहाँ पे हम लोग करने वाले हैं जिम बैटल। और यहाँ पे हम लोग जिम के अंदर चलते हैं। यहाँ पे मैं कहाँ से जा रहा था, जिम के अंदर अभी चलते हैं। और यहाँ पे मेरे पास, मैं पहले यहाँ पे किस पोकेमोन को बुलाऊँ, क्योंकि मुझे लगता है कि यहाँ एक रॉक टाइप जिम है जिसके खिलाफ वाटर टाइप और ग्रास टाइप सुपर इफेक्टिव होते हैं। और यहाँ पे, यहाँ मुझे यहाँ का पजल पता है, क्योंकि मैंने आप लोगों को बता ही दिया था कि मैंने यहाँ पे इस गेम को एक gym badge के बाद नहीं खेला है, लेकिन एक gym badge से पहले ही तो मैंने खेला था। और यहाँ पे हम लोगों का हो चुका है बैटल। मुझे देखना है कि उसका पहला पोकेमोन और गाइस उसका पहला पोकेमोन जियोडूड है। और मेरे पास रूमिस और एब्जॉर्ब से ख़त्म हो जाना चाहिए। एक ही बार में तो नहीं होगा, क्योंकि लेवल देख सकते हैं कि रॉक थ्रो ओके और अटैक मिस हो गया। और पोशन से मुझे नहीं लगता कि कुछ होगा, अभी वो फेंट होने ही वाला है। और अभी डिफेंस कर, हाँ, जो भी कर ले तो फेंट होने वाला है, अभी हो जाएगा फेंट। ओके फेंट हो चुका है। और अभी उसका दूसरा पोकेमोन कौन सा होगा, और श्रूमिस हो चुका है लेवल टेन का, लीच सीड भी लर्न कर दिया। और जियोडूड फिर से मैं पोकेमोन चेंज नहीं करूँगा। और लेवल आप लोग देख ही सकते हैं कि जियोडूड भी पिछले जियोडूड के जैसा ही लेवल ट्वेल्व का था। रॉक टॉम मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा कुछ इफेक्ट होगा रॉक टॉम से। और लीच सीड से हम लोगों को लाइफ मिल रही है। डिफेंस कल मुझे नहीं लगता कि अभी बचेगा या फिर बचेगा, मुझे लगता है कि वो गाइस थोड़े से एचपी में बच गया। और लीच लाइफ से अभी बचेगा क्या? वो गाइस थोड़ा सा एचपी में बच गया। पोशंस वो गाइस अभी तो फेंट होना चाहिए, क्योंकि आप लोग जियोडूड के हेल्थ देख सकते हैं, अभी जाएगा लीच सीड से। ओके मैंने लीच सीड लगा के बहुत अच्छा काम किया था। और हमारा शुरू हो चुका है लेवल इलेवन का। और नो स्पेस के लिए भी मैं चेंज नहीं करूँगा, शायद से एक स्टील और रॉक टाइप है। और हार्डन किया, उसका डिफेंस अच्छा होगा, लेकिन एब्जॉर्ब से उतना ही हेल्थ जाएगा जितना जाना है। और गाइस यहाँ पे हम लोगों को लीच सीड से लाइफ मिल चुका है। और ब्लॉक मुझे नहीं लग, वो गाइस अभी हम लोग यहाँ से स्केप नहीं कर सकते, स्केप तो नहीं, लेकिन हम लोग पोकेमोन को मुझे नहीं लगता कि चेंज कर पाएंगे। और एब्जॉर्ब और लीच सीड बहुत अच्छे कॉम्बिनेशन है। स्टोन स्पोर वो गाइस मिस हो गया। और लीच सीड से हम लोगों को लाइफ मिलते रहेगा। और अभी मैं यहाँ पे एब्जॉर्ब करूँगा, अब तो फेंट हो जाना चाहिए या फिर नहीं होगा। ओके नहीं हुआ। और अभी हम लोगों को वो गाइस उसने कुछ बेरी दिया था और यहाँ पे हम लोगों को लीच लाइफ से भी मिल गया। अब फेंट होना चाहिए, अब होगा क्या फेंट?
वो नहीं, वो गाइस यहाँ पे उस थोड़ी एचपी में बच गया है और अब तो एक बार में फेंट होगा। ओके अभी हो जाना चाहिए। फेंट होगा क्या? ओके नाइस फेंट हो चुका है। और गाइस इसी के साथ हम लोगों को मिल चुका है हमारा फ़र्स्ट बैच, जो है बैच का नाम क्या है मुझे नहीं पता है। और हम लोगों को मिल चुका है कौन सा स्टोन बैच। ओके हम लोगों को मिल चुका है स्टोन बैच। और यहाँ पे हम लोगों को कुछ टीएम मिलेगा, कौन सा टीएम होगा? मुझे लगता है कि रॉक टॉम होना चाहिए, क्योंकि आप लोग दूसरे गेम में भी देख सकते हैं कि पहले रॉक टॉम ही मिलता है। मुझे लगता है कि शायद से ये भी रॉक टॉम ही होगा। हाँ रॉक टॉम ही है ये भी, क्योंकि फायर रेड में भी आप लोगों को पहले जिम बैटल जीतने के बाद रॉक टॉम मिलता है। और यहाँ पे हम लोगों को बैटल नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि हम लोगों ने हरा दिया है अब यहाँ के जिम लीडर को, इसीलिए ये लोग बैटल नहीं करेंगे। और गाइस यहाँ पे टीम एक्वा का बंदा भाग रहा है। और गाइस ये तो वही था ना जिसने हम लोगों को दिया था ग्रेड बॉल। और गाइस यहाँ पे ऊपर चलते हैं। चलो गाइस इसके साथ बात करते हैं। वो गाइस लगता है कि वो लगता है कि वो कुछ चुरा के भागा है कुछ टनल में। और गाइस मैं यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ गेम को। और गाइस यहाँ पे हो चुका है फास्ट फॉरवर्ड। और यहाँ पे हम लोगों को करना पड़ेगा बैटल, हम लोग इसको आसानी से जीत जाएँगे। और यहाँ पे हम लोगों को नहीं लगता कि मैं श्रूमिस से जीत पाऊँगा। कौन सा पोकेमॉन रैट्स को यूज करता हूँ, क्योंकि साइकिक टाइप सुपर इफेक्टिव होते हैं फाइटिंग टाइप से। और यहाँ से फिर से बैटल होगा, लग निंकाड़ा मुझे नहीं चाहिए। और गाइस यहाँ पे हम लोगों का हो चुका है बैटल। मैं यहाँ पे दूसरे पोकेमॉन को भेजूँगा। यहाँ पे एक ग्रास टाइप है, इसीलिए मैं यहाँ पे भेजता हूँ अपने टेलो को। और हो चुका है फ्रेंड। और लोटस के लिए भी टेलो ही अच्छा है, लेकिन हमारा टेलो हो चुका है पैरालाइज, लेकिन कोई बात नहीं। फिर से एक बैटल जियोडूड, जियोडूड के पास मेरे पास रूमी से और सिर्फ एक ही पोकेमॉन था। और एक और बैटल जियोडूड बहुत सारे ट्रेनर के पास होते हैं। और श्रूमिस का लेवल हो चुका है फोर्टीन। और यहाँ पे हम लोग अंदर चलते हैं। ओ what am I do to where is my pico I. वो गाइस लगता है कि यहाँ पे इसका पीको खो गया है, लेकिन पीको क्या है मुझे नहीं पता है। अभी यहाँ पे इस केव के अंदर चलते हैं। और यहाँ पे कुछ ओ गाइस यहाँ पे पोकेमोन, मुझे नहीं लगता कि ये कुछ काम का होगा। यहाँ पे पोकेबल, पोकेबल के अंदर एक पोकेबल ओ गाइस। और यहाँ पे ये तो वही टीम एक्वा वाला है ना। और हमारा हो चुका है बैटल पूछी है ना, इसके पास भी पहले यही पोकेमोन था। और यहाँ पे एब्जॉर्ब हो गाइस, क्रिटिकल हिट लग गया, अभी ख़त्म होगा। ओके यहाँ पे श्रूमिस का लेवल हो चुका है लेवल फोर्टीन, पहले ही था लेकिन अभी यहाँ पे मिस्टर लगता है कि ये मिस्टर बेरी है और यही पोकेमोन जो हमारे पास है, यही लगता है कि पीको है। और गाइस यहाँ पे फिर से वही पोकेमोन आ गया है और यहाँ से हम लोग चलते हैं। अभी हम लोग कट अटैक तो नहीं कर सकते, नहीं तो हम लोग वहाँ से चले जाते। और यहाँ पे ओ गाइस यहाँ पे यहाँ फिर से बैटल हो चुका है और यहाँ पे मैं पोकेमोन को यहाँ पे चेंज करने वाला हूँ। यहाँ पे रैट्स को बुला लेता हूँ क्योंकि मेरे यहाँ पे टेलो का हालत कुछ ठीक नहीं है और श्रुमिस लेवल फिफ्टीन का हो चुका है और एल्स ने सीख लिया है डबल टीम लेवल इलेवन हो गए। वहाँ पे एक आइटम था, लेकिन यहाँ पे फिर से हम लोग यहाँ पे डिसएडवांटेज में है। मुझे चाहिए टेलो, लेकिन टेलो पैरालाइज है। होप करता हूँ कि अटैक लग जाएगा सारे। और टेलो हो चुका है लेवल ट्वेल्व का। हार्डन कुछ नहीं होगा मुझे लगता है। वो गाइस हम लोगों ने जीत लिया है इस बक कैचर को भी। और यहाँ पे रिपिल से जो हम लोगों को काम आएंगे और हम लोगों को क्या देगा, फिर से ग्रेड बॉल ही दे दिया है। और गाइस यहाँ पे मुझे नहीं पता कि ये क्या कह रहा है। और गाइस यहाँ पे मैं नहीं पढ़ने वाला हूँ कुछ भी। मुझे लगता है कि किसी को यहाँ पे लेटर देना है और मुझे लगता है कि एक प्रेसिडेंट है जितना मैंने पढ़ा। और यहाँ से नीचे चलते हैं और मैं यहाँ पे नॉर्मल स्पीड में कर देता हूँ। और हमारे पास दो ग्रेड बॉल भी है। और यहाँ पे हम लोगों को कुछ पोकेनैप जैसा मिला था, मुझे नहीं पता कि पोकेनैप क्या है। बाहर चलते हैं गाइस अभी यहाँ पे। और यहाँ पे पोकेनैप मुझे लगता है कि यहाँ पे हम लोगों को पोकेनैप को यूज करने के लिए सिखाएगा। मैच कॉल, मैच कॉल क्या होता है मुझे नहीं पता। और यहाँ पे हम लोगों को कॉल करना पड़ेगा क्या किसी को? ओके कोई बात नहीं, मैच कॉल करते हैं। ओके यहाँ पे मिस्टर स्टोन मुझे लगता है कि यही है जो हम लोगों को काम दिया था लेटर देके, वो प्रेसिडेंट। और यहाँ पे मैंने फिर से गलती से ए बटन क्लिक कर दिया। मुझे समझ में आ रहा है कि ये क्या कह रहे हैं। मुझे लगता है कि हम लोगों को कुछ लेटर देना पड़ेगा एक स्टोन, हाँ शायद से स्टोन नाम के बंदे को। और गाइस मुझे लगता है कि आज के वीडियो के लिए इतना काफ़ी होगा। तो गाइस यही था आज के वीडियो में। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। और आप लोगों को हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करना मत भूलना। तो गाइस यही था आज के वीडियो में। Bye bye guys.